हे गाइस माइनेम इस अमरिता और आज मैं बहुत हैपी हूँ क्योंकि कल जो है क्रिस्मस है और मैं भी किस सेंटर क्लोज वाला मेकप करने वाली हूँ और पूरी सेंटर बनके दिखाऊंगी आपको आप लोगों को वैसे तो सेंटर क्लोज का बहुत ज़्यादा कुछ मेकप आपको दिखाती हो यह बनाया मैंने है मौच बनाई है मैंने नीचे की डाड़ी है और यह मौच बनाई है यह लगाँगी मैं और चलो आप करते हैं कि सबसे पहले मैं यह डार्क सरकल को हाइड कर रही है अपने कि मैं इतना हाफ मेकप करूंगी क्योंकि नीचे जो है दाड़ी और मुछ जो है मुझे पेस करना पड़ेगा से लिए मैं इतना ही कवर कर रहें इतना एरिया मैंने हैंड से ही ब्लैंड कर दिया बहुत हैंड से भी बहुत अच्छा ब्लैंडिंग होती है अगर आपको बहुत ज़्यादा बीस नहीं बनाना है हलका सा लगाना है तो आप फिंगर से भी ब्लैंड कर सकते हैं डापिंग मोशन में इस थरह से जैसे मैंने किया विल्कुल हाफ वेस में और देखो बिल्कुल लग रहा है इसके बाद मैं हलका सा फि अपने स्कीन के कॉलर का इसके बाद हलका सा रेड एड करूंगी मैं रेड कलर यह वाला कि यह करने के बाद मैं आई आइबू की नीचे भी अप्लाई करूंगी यह स्कीन कोलर वाला आइशेडो अब लाइनर लगाऊंगी अगर आपको लिक्विड लाइनर लगाने में प्रॉब्लम होती है तो आप अपनी यह लिटल फिंगर को चिक्स में रखके उसके बाद अपलाई करें जिससे आपका बैलेंस बहुत अच्छा बन जाता है और लाइनर जो है बहुत अच्छा लग जाता है जो है आप अपनी आइबरोज को ब्लाक ब्राउन आप फिल नहीं करूंगी यह वाइट लाइनर यूस कर रही हूं इसके लिए मैं क्योंकि मुझे सेंटर बनना है तो सेंटर जोए थोड़ा सा ओल उता है उसके कोर्डिंग में थोड़ा सा अपनी आइबरोज को वाइट फिल कर रही हूं वा अब मैंने अपने जो है आइबस भी फिल कर लिया है अब इसी से ब्लुशर लगाऊंगी मैं यह जो लिप्स्टिक की उसकरी हो रैबलून का लिप्स्टिक है इसी को लेके मैं थोड़ा चिक्स पे नोस पे मस्कारा मैं आपको दिखाती हूँ मैंने कैसे किया है इस तरह से मैंने आइबस फिल किया है और फिंगर से ही मैंने आइशेडो लगा है उसके बाद इतना पॉफिक लगा है और जो लाइनर जो मैंने अपलाई किया है वह भी पॉफिक ली लगा है बस इतना पो इतना जो पोशन है वहां पर मैंने बेस लगा है अब मैं आपको अपना फाइनल लू दिखाती हूं यह दिखें मेरी क्रिस्मस और फुपी नीव यह आप लोगों का साल बहुत अच्छार है एक्सी जो भी आपकी ड्रीम कंप्रिंट नहीं हुए जो भी आप चाहते थे वह फिल फुल नहीं वी मैं प्रेयर करूंगी गोड़ से I hope so next coming year जो आपकी हर चीज वो fulfill हो जो इस साल नहीं होई है और आज के रिए इतना ही I hope so मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी Merry Christmas once again अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें थंक्यो फाचिज वाचिए वीडियो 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 भाइ और अगर चैनल करें मेरी मेरी क्रिस्मास